हैं। दोस्तों सबसे पहला चैप्टर आता है हॉस्पिटल, और हॉस्पिटल में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो मेनली पूछा जाता है कि classify hospital, discuss the organisation of the hospital. Next आगे बढ़ते हैं, दूसरा चैप्टर है हॉस्पिटल फार्मेसी। यहाँ पे जो क्वेश्चन आता है वो है define the hospital pharmacy, discuss its objective and function. ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप तैयार रखना। दूसरा क्वेश्चन आता है इसमें requirements and abilities required for hospital pharmacist, इस तरह का क्वेश्चन भी आता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है वो है ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो हर साल पूछे जाते हैं, वो ये क्वेश्चन हैं कि एक्चुअली ये नहीं है, अभी बताऊंगा आगे। Write a brief about central sterile department services, ये दो साल में लगभग एक बार पूछ लिया जाता है। और जबकि जो दूसरा क्वेश्चन आपको मैं बताने वाला हूँ, discuss different types of the drug distribution system in hospital, both out patient and in patient. तो कभी कभी आउट पेशेंट के ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पूछता है, कभी कभी इन पेशेंट के ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पूछता है। जो भी आप तैयार करेंगे दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है हॉस्पिटल मैन्युफैक्चरिंग। यहां से जो क्वेश्चन आता है वो है write a brief note on manufacturing of oral liquid. ये पक्का आता है, दो, दो साल से तीन साल से लगातार पूछ रहा है, इसलिए इसको तैयार रखिएगा, हो सकता है 2021 में ये पूछ ले। नेक्स्ट है टेस्टिंग ऑफ रॉ मटेरियल, ये भी क्वेश्चन कभी-कभी आता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है draw the layout of the sterile product area and write in detail about sterile manufacturing. ये उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, कॉमन क्वेश्चन है, कभी कभार पूछ लेता है। नेक्स्ट आगे बढ़े, अगला जो चैप्टर है आपका वह है surgical instruments, surgical instruments, health accessories और हेल्थ इक्विपमेंट्स। यहाँ पे जो नॉर्मली जो एक क्वेश्चन ही पूछा जाता है वो है write nomenclature and uses of the surgical dressing, sorry surgical instruments. ये पिछले साल क्वेश्चन पूछा गया था, तो इस बार भी हो सकता है ना हो सकता है, लेकिन इसको आप तैयार करके रखना, काम आएगा आपको वैसे भी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो आपका चैप्टर है वो है फार्मेसी थेरापेटिक कमेटी पीटीसी। इससे केवल एक क्वेश्चन आता है और पक्का आता है, हर साल आता है, हर साल आएगा, आपकी बार भी आएगा, अगले बार भी आएगा। वह है discuss the composition and function of the PTC. Pharmacy therapeutic committee का कंपोजिशन और फंक्शन क्या होता है। नेक्स्ट अगला जो चैप्टर है वह है हॉस्पिटल फार्मुलरी। इससे भी एक क्वेश्चन हमेशा आता है, वह है कि write a short note on the hospital formulary system. यही क्वेश्चन आएगा, इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन नहीं आता। ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विसेज अगला चैप्टर, इसमें भी यही क्वेश्चन आता है कि write a short note on the drug information service, या क्वेश्चन देता है कि write a note on the importance of the drug information service. यही दो क्वेश्चंस होते हैं, इसके अलावा इससे क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। नेक्स्ट जो है वह सर्जिकल ड्रेसिंग। सर्जिकल ड्रेसिंग से कभी कभार क्वेश्चन पूछता है कि सर्जिकल ड्रेसिंग के नोट्स मतलब लिखिए, write a note on the surgical dressing, बस, ठीक है, बहुत कम क्वेश्चन आता है उससे। नेक्स्ट है एप्लीकेशन ऑफ द कंप्यूटर। इसमें से जो क्वेश्चन पूछा जाता है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, वो है अक्सर आता है, ये क्वेश्चन आएगा कि write a short note on the application of the computer in hospital and retail pharmacy. तो केवल आपसे हॉस्पिटल में पूछ सकता है, केवल रिटेल फार्मेसी में पूछ सकता है कि कंप्यूटर का क्या एप्लीकेशन होता है। तो एप्लीकेशन ही तैयार करिएगा कंप्यूटर का, बाकी कोई चैप्टर बहुत ज्यादा तैयार करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो अगला चैप्टर है वो आपका है क्लिनिकल फार्मेसी। इनका इंट्रोडक्शन। क्लिनिकल फार्मेसी में एक ही क्वेश्चन आता है, बार बार पूछते हैं कि what is the scope of the, discuss about the scope of the clinical pharmacy. इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ये बात आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट अगला जो यहाँ पे चैप्टर है वो है मॉडर्न डिस्पेंसिंग एस्पेक्ट। इसमें जो क्वेश्चन आता है वो होता है briefly discuss patient compliance and non compliance. Sometimes पूछ लेते हैं, कभी कभी पूछ लेते हैं, बहुत कम पूछा जाता है ये क्वेश्चन। या मॉडर्न डिस्पेंसिंग एस्पेक्ट से क्वेश्चन ही मतलब पाँच छः साल में एक आध बार क्वेश्चन उठाते हैं कभी कभार, तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना आप समझ लीजिए। बाकी अगर आप पढ़े रहेंगे तो काम देगा, लेकिन अगर आपके पास टाइम है तभी आप इसको पढ़िए, नहीं तो रहने दीजिए, कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है वो आपका है common terminology used in medicine. तो भैया एक बात बताऊं कि इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन चैप्टर था इसलिए मैंने नाम लिख दिया कि common terminology used in medicine. ये जो क्वेश्चन है ये फार्मास्यूटिक्स में पूछा जाता है, ठीक है, जैसे बिस होता है, बिस इन डाई या टीडीएस होता है, ये सारे क्वेश्चन होते हैं। कभी कभार पाँच छः साल में, दस साल में एक आध बार क्वेश्चन इससे बना दिया जाता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा नहीं बनाया जाता। लेकिन ये नहीं कहूँगा कि मत पढ़िए, हो सकता है पाँचवा साल दसवां साल इस बार ही हो, ठीक है। तो अगर आपके पास समय है तो आप उसको एंजॉय के लिए ऐसे पढ़ लीजिएगा कि कॉमन टर्मिनोलॉजी, उससे क्या होगा कि जब आप ट्रेनिंग करने जाएंगे तब आपको बड़ा फायदा होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है वो आपका है डिजीज मैनिफेस्टेशन पैथोफिजियोलॉजी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्वेश्चन इस तरह से पूछते हैं कि discuss the pathophysiology and manifestation of the disease. जैसे कॉमनली कौन से डिजीज पूछे जाते हैं, hepatitis, diabetes, hypertension, peptic ulcer, tuberculosis and epilepsy. ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज यही से पूछे जाते हैं। और इस बार 2021 में मैं बताऊं क्या पूछा जाएगा, एपिलेप्सी आपसे पूछा जा सकता है, डायबिटीज पूछा जा सकता है और ट्यूबरक्लोसिस पूछा जा सकता है। तीन पूछा जा सकता है, तीन क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो तीनों में से एक क्वेश्चन तो जरूर आएगा, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है आपका वह है फिजियोलॉजिकल पैरामीटर। इससे कभी कभार एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि discuss the physiological parameter with their significance, इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन नहीं आता। नेक्स्ट ये चैप्टर आपका है ड्रग इंटरेक्शन। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि what is the drug interaction, discuss different type of the drug interaction in detail. तो आपको नॉर्मली बताऊं कि ज्यादातर जो पूछा जाता है वो drug interaction with the cardiovascular drugs, ये इनके रिस्पेक्ट में, कार्डियोवैस्कुलर ड्रग्स के रिस्पेक्ट में ड्रग इंटरेक्शन ज्यादातर पूछा जाता है, क्योंकि वो थोड़ा सा खतरनाक हो जाती हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि write a note on the mechanism of the drug interaction.